तो hey everyone, welcome back to Adroit Competitive Classes और मैं हूं मिशा। जैसा कि आपको पता है हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो टॉपिक क्या चल रहा है, ADJECTIVE। ADJECTIVE में कल की क्लास में हमने क्या किया था, इंट्रोडक्शन ऑफ ADJECTIVE। ADJECTIVE क्या होते हैं? ADJECTIVE वो होते हैं जो noun और प्रोनाउन को क्वालिफाई करते हैं, यानी कि जो noun और प्रोनाउन की क्या बताते हैं, विशेषता बताते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, ADJECTIVE। और कल की क्लास में हमने और क्या किया, ADJECTIVE के टाइप। ADJECTIVE के टाइप क्या होते हैं, आठ तरीके के हमारे क्या होते हैं, ADJECTIVE। और उसमें मैंने आपको इंपॉर्टेंट भी बता दिया कि quality of adjective, quantity of adjective। Quality of adjective क्या बताता है, जिसमें हम क्या बताएं, किसी के गुण या दोष के बारे में अगर हम बता रहे हैं, यानी किसी का अच्छा या बुरा क्वालिटी बता रहे हैं, तो उसका हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं क्वालिटी ऑफ ADJECTIVE। नेक्स्ट था हमारा क्वांटिटी। क्वांटिटी क्या बताता है, जिसमें हम क्या बताएं, मात्रा को बताएं, उसको हम क्या बोलते हैं, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी, जिसमें मात्रा आ जाए, सम आ जाए, फ्यू आ जाए, ठीक है, इनफ आ जाए, लिटिल आ जाए, ये सब क्या होते हैं हमारे क्वांटिटी होते हैं। नेक्स्ट था हमारा एडजेक्टिव ऑफ नंबर। क्या था, एडजेक्टिव ऑफ नंबर, यानी कि न्यूमेरल ADJECTIVE। अब मैंने इसी में से आज हम रूल भी पढ़ेंगे, क्योंकि कल मैंने इसको इंपॉर्टेंट भी मार्क किया था, क्योंकि इससे पेपर पूछ लेते हैं। तो आज हम इसी टाइप से, मतलब जितने भी टाइप से हमारे क्वेश्चंस बनते होंगे, रूल बनते होंगे, वो हम आज की क्लास में करेंगे। आज हम पढ़ रहे हैं नंबर ऑफ ADJECTIVE। अब जो न्यूमेरल ADJECTIVE होते हैं वो मैंने आपको बताए थे, दो तरीके के होते हैं, एक होता है डेफिनेट और एक क्या होता है इनडेफिनेट। क्या होते हैं, इनडेफिनेट। देखिए डेफिनेट क्या होता है, जब हम कोई चीज क्या बताएं, निश्चित है। जब हम क्या बताते हैं, कोई चीज निश्चित है। और इनडेफिनेट क्या बताते हैं, जब इनडेफिनेट, डेफिनेट अगर हम निश्चित बता रहे हैं तो इनडेफिनेट क्या होगा, अनिश्चित। क्या होगा, अनिश्चित। यानी जब हमको किसी भी चीज का निश्चित संख्या नहीं पता तब हम उसको क्या बोलेंगे, इनडेफिनेट न्यूमेरल ADJECTIVE। जैसे कि सम हो गया, कुछ, फ्यू हो गया, एनी हो गया, इनफ हो गया। इनफ का मतलब होता है काफ़ी, फ्यू का मतलब क्या होता है, कुछ। तो ये सब किसमें आते हैं, इनडेफिनेट में। लेकिन हमें आज काम किसका है, डेफिनेट का, क्योंकि पेपर वो पूछ लेता है इस डेफिनेट से। अब जो न्यूमेरल ADJECTIVE डेफिनेट में दो तरीके के होते हैं, कौन कौन से, एक होता है कार्डिनल ADJECTIVE और एक क्या होता है, ऑर्डिनल ADJECTIVE। एक होता है हमारा कार्डिनल ADJECTIVE और एक क्या होता है हमारा ऑर्डिनल ADJECTIVE। कार्डिनल ADJECTIVE क्या होते हैं, कार्डिनल ADJECTIVE होते हैं वन टू थ्री, मतलब जो किसी निश्चित संख्या को बताए, जो किसको बताए, एक निश्चित यानी कि संख्यात्मक चीज को बताए, उसको हम क्या बोलते हैं, कार्डिनल नंबर। और वो होते क्या है, वन टू थ्री फोर। और ऑर्डिनल नंबर क्या होते हैं, ऑर्डिनल नंबर होते हैं जो किसको बताए, first second third fourth fifth, इसको बताए, इसको हम क्या बोलते हैं हमेशा, ऑर्डिनल नंबर। ये हो गई हमारी कार्डिनल और ऑर्डिनल नंबर की पहचान। लेकिन वो उससे रूल क्या पूछता है, उससे वो रूल पूछता है कि देखिए हम कभी भी कार्डिनल नंबर के साथ आर्टिकल का यूज नहीं कर सकते। किसका यूज नहीं कर सकते? आर्टिकल का यूज नहीं कर सकते, यानी कि कार्डिनल नंबर से पहले किसी भी आर्टिकल का यूज नहीं होगा। लेकिन जो ऑर्डिनल नंबर होता है उसके साथ हम आर्टिकल का यूज करेंगे, यानी कि क्या होगा? आर्टिकल रिक्वायर्ड होगा। किसके साथ? ऑर्डिनल नंबर का। ये हमारा रूल कहता है किससे? न्यूमेरल एडजेक्टिव के डेफिनेट नंबर से कहता है। अब देखिए मैं एक बार ओवरव्यू कर देती हूँ आर्टिकल क्या होते हैं, लेकिन ये मैं बहुत बार बता भी चुकी हूँ, लेकिन फिर से बता देती हूँ। आर्टिकल हमारे दो तरीके के होते हैं, एक होता है डेफिनेट और एक क्या होता है इनडेफिनेट। डेफिनेट क्या होता है? निश्चित, यानी कि द, और इनडेफिनेट क्या होते हैं? ए और ए एन। ए लगता है हमारे कॉन्सोनेंट साउंड्स के साथ, यानी किसके साथ? व्यंजन्स के साथ, जो हमारे क्या होते हैं? कॉन्सोनेंट्स होते हैं। लेकिन जो ए एन होता है वो किसके साथ लगता है? वॉल साउंड्स के साथ लगता है। वो वॉल साउंड्स क्या होते हैं? वो हमारे वॉल साउंड्स होते हैं ए ई आई ओ यू। ये हमारे क्या होते हैं? वॉल साउंड। देखिए हमें हमेशा इनको प्रोनाउंस करके देखना चाहिए। अगर हमारा प्रोनाउंसिएशन इन वॉल साउंड्स में से आ रहा है तब हम उसको क्या बोलते हैं? एन बोलते हैं, और एम आर्टिकल एन को ही लगा सकते हैं। लेकिन देखिए जो मैं आर्टिकल की बात कर रही हूँ कि अगर देखिए मैं कार्डिनल नंबर 1 2 3 4 लगा रही हूँ तो मैं क्या बोल सकती हूँ? अब वन स्टूडेंट बोल सकती हूँ? नहीं ना, क्योंकि जो ये ए होता है ना, ए और ए एन अपने आप में ही क्या बताते हैं? वन बताते हैं। और यहाँ पे नंबर भी क्या आ रहा है? वन, जो कि कार्डिनल नंबर से। मैं क्यों आर्टिकल नहीं लगा सकती इनके साथ? क्योंकि ये सुपरफ्लुअस हो जाएगा। और अगर मैं काउंट वन से ज़्यादा बता रही हूँ, जैसे टू बता रही हूँ, थ्री बता रही हूँ, फोर बता रही हूँ, तो क्या इनके साथ मैं ए और ए एन लगाऊंगी? क्योंकि ये तो एक को बताते हैं। तब तब हमारे जो सेंटेंस का मीनिंग है वो चेंज हो जाएगा। इसीलिए हम कार्डिनल नंबर के साथ कभी भी आर्टिकल का यूज़ नहीं करते, लेकिन जो ऑर्डिनल नंबर होता है उसके साथ हम किसका यूज़ करते हैं? आर्टिकल का यूज़ करते हैं। जैसे कि हमारे कार्डिनल एडजेक्टिव क्या हो गए? He has four pens. Pens क्या है यहाँ पे? noun है, और noun को कोई क्वालिफाई कर सकता है? कौन क्वालिफाई कर सकता है? सिर्फ और सिर्फ एक एडजेक्टिव। तो फोर यहाँ पे क्या है? एक एडजेक्टिव है, लेकिन कौन सा? न्यूमेरल। कौन सा? न्यूमेरल। और कौन से वाला? जो कार्डिनल नंबर को बताता हो। क्या इससे पहले मैंने कोई भी आर्टिकल लगाया? कभी भी हम बोल सकते हैं he has the four pens? नहीं बोल सकते ना, दी फोर टी शर्ट्स कहना ही बिल्कुल गलत होगा। नेक्स्ट है शी हैज टू बुक्स। फिर से टू क्या है यहाँ पे? कार्डिनल नंबर है, कार्डिनल एडजेक्टिव है, और यहाँ पे बुक्स क्या हो जाएगा हमारा? noun हो जाएगा। तो कार्डिनल नंबर से पहले नो आर्टिकल और ऑर्डिनल नंबर से पहले हमें आर्टिकल की ज़रूरत होती है। आर्टिकल दा का प्रयोग ऑर्डिनल के पहले होता है, कार्डिनल के पहले नहीं। यही चीज़ मैंने बताई और यही है आपका इंपॉर्टेंट रूल। जैसे कि lesson one is on verb, जो पहला लेसन है ना वो किस चीज़ का है? वर्ब का है, यानी कि क्रिया का है। किसका है? वर्ब का है, यानी कि क्रिया का है।
लेकिन इसी सेंटेंस को इसने मॉडिफाई कर दिया, the first lesson is on verb. अब देखिए ये फर्स्ट किसको बता रहा है, ऑर्डिनल नंबर को बता रहा है। किसको? ऑर्डिनल नंबर को बता रहा है, यानी ऑर्डिनल एडजेक्टिव को। क्या इससे पहले इन्होंने आर्टिकल लगा दिया? बिल्कुल लगा दिया, हम बोल सकते हैं। जैसे मैं कहूँ द फर्स्ट पर्सन, तो मैंने फर्स्ट के आगे क्या लगा दिया, द लगा दिया। The second chapter, the third chapter. तो हम क्या कर सकते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ के फिफ्थ के साथ या जितनी भी ये लंबा चलता है इनके साथ हम क्या लगा सकते हैं, आर्टिकल, यानी ऑर्डिनल नंबर के साथ क्या लग सकता है, आर्टिकल लग सकता है। जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first person will be awarded by me, कि जो पहला पर्सन है वो अवॉर्डेड किसके द्वारा किया जा रहा है, मेरे द्वारा किया जा रहा है, पहला पर्सन। तो ये फर्स्ट क्या है, यहाँ पे किसको बता रहा है, पोजीशन यानी ऑर्डिनल नंबर को बता रहा है। और इससे पहले इन्होंने एक आर्टिकल लगा से न्यूमेरल एडजेक्टिव से कि ऑर्डिनल नंबर यानी कि फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, और कार्डिनल यानी कि न्यूमेरल एडजेक्टिव में क्या आ जाएगा, वन टू थ्री फोर, और उनसे पहले हम क्या लगा देंगे, आर्टिकल लगा देंगे। और इसी से रिलेटेड हमारा एक एग्जाम्पल कहता है, अगर दोनों नंबर एक साथ आ जाए, अगर दोनों नंबर एक साथ आ जाए तो हमारा करेक्ट सीक्वेंस क्या होगा, आर्टिकल प्लस ऑर्डिनल नंबर और प्लस कार्डिनल नंबर, ये हमारा क्या होगा, करेक्ट सीक्वेंस होगा। जैसे कि the four first students are from my locality, कि पहले जो चार स्टूडेंट है वो कहाँ से हैं, मेरी लोकेलिटी से हैं। तो अब यहाँ पे देखिए ये फोर क्या है हमारा कार्डिनल नंबर, फर्स्ट क्या है हमारा ऑर्डिनल नंबर। गलत हो गया सीक्वेंस। सीक्वेंस क्या होना चाहिए, आर्टिकल के बाद ऑर्डिनल नंबर होना चाहिए और फिर क्या होना चाहिए था, कार्डिनल, कार्डिनल नंबर। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए था, द फर्स्ट फोर स्टूडेंट। जैसे मैं आपको कहूंगी ना कि भाई कल आप पहले चार चैप्टर को अच्छे से पढ़ के आइए या पहले पांच चैप्टर को अच्छे से पढ़ के आइए, तो आप क्या बोलते हैं, पहले और फिर क्या बोलते हैं, पांच। तो ऐसे ही बस इसको करेक्ट सीक्वेंस में हिंदी में पहले और हिंदी में कार्डिनल नंबर को क्या बोल रहे हैं हम, पांच। ये हमारा ऑर्डिनल नंबर, ये हमारा कार्डिनल नंबर, और इससे पहले हम क्या लगा देंगे, एक आर्टिकल को लगा देंगे। तो हमारे न्यूमरल एडजेक्टिव से दो रूल क्लियर हो गए। पहला कहता है डेफिनेट नंबर क्या होता है, कार्डिनल नंबर और ऑर्डिनल नंबर। कार्डिनल के साथ हम आर्टिकल का यूज नहीं कर सकते, ऑर्डिनल के साथ हमें आर्टिकल का यूज करना है। अगर दोनों नंबर एक साथ आ जाए तो पहले आर्टिकल आएगा, फिर ऑर्डिनल नंबर आएगा और फिर क्या आएगा, कार्डिनल नंबर। नेक्स्ट रूल हमारा कहता है, देखिए नेक्स्ट रूल क्या है हमारे एडजेक्टिव से। एडजेक्टिव से वो क्या पूछता है भाई, वो एडजेक्टिव से पूछता है कंफ्यूजिंग पेयर, कि जो दिखने में कंफ्यूजन क्रिएट कर देते हैं, लगे एक जैसे रहते हैं लेकिन उनका यूजेस जो होता है, उनका जो यूज होता है वो अलग तरीके से होता है। वो हम अभी कर लेते हैं कि कंफ्यूजिंग पेयर वो पूछते कौन कौन से हैं। सबसे पहला पूछता है वो कौन सा, सम और एनी। कौन सा पूछता है, सम और एनी। देखिए सम और एनी इन दोनों का ही मतलब क्या होता है, कुछ। क्या होता है, कुछ।
क्या होता है? कुछ। अब देखिए जो सम होता है ना, सम वो हमेशा किसके लिए लगेगा? पॉजिटिव सेंटेंस के लिए। किसके लिए लगता है? पॉजिटिव सेंटेंस के लिए, यानी सेंटेंस क्या होना चाहिए? पॉजिटिव होना चाहिए। लेकिन जो एनी होता है ना, एनी लगता है नेगेटिव सेंटेंसेस के लिए। किसके लिए लगता है? नेगेटिव सेंटेंस के लिए, यानी कि जिसमें क्या आ जाए, नो आ जाए, नेवर आ जाए, नॉट आ जाए, यानी कोई भी नेगेटिव वर्ड। और कुछ वर्ड और होते हैं जो कि लगने में क्या होते हैं, लगने के लिए वो क्या लगते हैं हमें, नेगेटिव लगते हैं। आ गया सम किसके लिए? पॉजिटिव के लिए। एनी किसके लिए आता है? नेगेटिव के लिए भी और इंटेरोगेटिव के लिए भी। इंटेरोगेटिव देखिए ये साइन मैंने हमेशा बताया किसका साइन होता है, इंटेरोगेशन का, यानी कि जो क्या पूछता है क्वेश्चन, किससे, डब्ल्यू एच फैमिली वाले क्वेश्चन। जैसे हम बोलते हैं ना do you have some books या do you have any books, तो इसका मतलब क्या है, जो कि क्या पूछता है, इंटेरोगेशन। सम भी इंटेरोगेटिव के लिए लगता है, दोनों ही लगते हैं इंटेरोगेशन के लिए। लेकिन जो मेन कॉन्सेप्ट है ना, आप इसको अगर अच्छे से फाइंड आउट करना है तो आप इससे फाइंड आउट कर सकते हो कि सम किसके लिए लगता है, पॉजिटिव सेंटेंसेस के लिए, एनी किसके लिए लगता है, नेगेटिव सेंटेंसेस के लिए। अब मैं नेगेटिव में कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड लिखवा देती हूँ, वो आप लिखिए अपने शॉर्ट नोट में कि कुछ वर्ड वो ऐसे दे देते हैं जो आपको लगने में नेगेटिव नहीं लगते बट होते क्या है, नेगेटिव होते हैं। जैसे कि हार्डली हो गया, जैसे कि बेयरली हो गया, जैसे कि स्केर्सली हो गया, ठीक है। ये वाले जो वर्ड होते हैं ना, ये भी क्या होते हैं, शेल्डम हो गया, ये सब क्या होता है, हमेशा नेगेटिव वर्ड होते हैं और इनके साथ हम कभी भी दोबारा से नोट नहीं लगा सकते। वो क्या बन सकते हैं, नो नेवर नोट नहीं लगा सकते, वो क्या बन जाएंगे, सुपरफ्लुअस, क्योंकि अपने आप में ही क्या होते हैं, नेगेटिव वर्ड। जैसे हार्डली का मतलब क्या होता है, मुश्किल से, कि कोई भी काम क्या है भाई, मुश्किल से हो पा रहा है, यानी ना के बराबर हो पा रहा है। ऐसे ही बेयरली, स्केर्सली और शेल्डम। तो आइए इससे रिलेटेड एक एक्सरसाइज देखते हैं। I have some या any books, I have some या एनी बुक्स। अब देखिए वो क्या कह रहा है कि मेरे पास, I have some या एनी बुक्स, मेरे पास क्या है, कुछ किताबें हैं। अब हम सम लगाएंगे या एनी लगाएंगे, हमें चॉइस मिली है सम और एनी में। सम मैंने कहा था पॉजिटिव के लिए, एनी किसके लिए लगता है, नेगेटिव के लिए। क्या सेंटेंस में कोई भी नेगेटिव झलक दिखाई दे रही है? नहीं दिखाई दे रही ना, तो हम क्या टिक करेंगे, I have some books, I have some books. Next है I have some या any patience, I have some या एनी पेशेंस, यानी कि धैर्य है। अब देखिए सम किसके लिए लगता है, पॉजिटिव के लिए, एनी किसके लिए लगता है, नेगेटिव के लिए। क्या हमारे सेंटेंस में कोई ने-, नेगेटिव झलक है? नहीं है ना, तो हम यहाँ पे क्या टिक करेंगे, सम को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है he has not गिवन सम या एनी एडवाइस, कि वह क्या नहीं दे रहा। और हैज और हैव के साथ मैंने हमेशा बताया क्या आएगी वर्ब की थर्ड फॉर्म, यानी वर्ब, मेन वर्ब जो होती है वो हमेशा क्या होती है, third form. Give, gave, given होता है। तो अब देखिए he has not given some या एनी एडवाइस, कि वह कोई भी एडवाइस नहीं देता है। तो अब देखिए यहाँ पे नॉट वर्ड आ गया। नॉट किसको बताता है, ना को, यानी नहीं को, यानी नेगेटिव सेंटेंस की झलक आ रहा है। और सम तो लगता है पॉजिटिव के लिए, एनी किसके लिए लगता है, नेगेटिव के लिए। तो हम यहाँ पे क्या टिक टिक करेंगे, एनी को टिक करेंगे। नेक्स्ट है he has hardly any some food. Hardly word आ गया। हार्डली किसको बताता है, मैंने कहा मुश्किल से, यानी कि जो क्या बता दे, ना के बराबर बता दे। क्या बता दे, ना के बराबर बता दे। और जो हार्डली वर्ड होता है वो क्या होता है, नेगेटिव वर्ड होता है, इसलिए हमारा जो सेंटेंस है वो नेगेटिव सेंस दे रहा है। तो हम यहाँ पे सम को टिक नहीं कर सकते, हमें यहाँ पे किसको टिक करना पड़ेगा, एनी को, क्योंकि सम लगता है पॉजिटिव के लिए, एनी लगता है नेगेटिव के लिए। नेक्स्ट है there are scarcely any या some good books he has. आगे जो भी सेंटेंस है ही हैज, जो भी आगे सेंटेंस दिया गया है वो शायद टाइप नहीं हुआ। सो देयर आर स्केर्सली, लेकिन हमारा मेन कॉन्सेप्ट तो यहीं पे है। स्केर्सली का मतलब भी क्या होता है, जो हमें क्या देता है, सेंस। क्या देता है सेंस, नेगेटिव। क्या सेंस देता है, नेगेटिव। तो हम यहाँ पे सम को टिक नहीं कर सकते, हमें क्या टिक करना पड़ेगा, एनी को टिक करना पड़ेगा। एनी नेगेटिव के लिए लगता है और सम पॉजिटिव के लिए। समझ आया, एनी क्या होगा, नेगेटिव सेंटेंस के लिए लगता है और सम पॉजिटिव सेंटेंस के लिए। और इसे हम किसके लिए भी लगाते हैं, इंटेरोगेशन के लिए भी लगाते हैं। नेक्स्ट हम जो पढ़ रहे हैं कंफ्यूजिंग पेयर में, नेक्स्ट है हमारा कंफ्यूजिंग पेयर, कौन सा, एल्डर और ओल्डर, जो हमें सुनने में एक जैसा लगता है और हम दोनों ही यूज कर लेते हैं, लेकिन हमें सही सेंस नहीं पता होता। देखिए एल्डर और ओल्डर क्या होता है, जो एल्डर होता है ना, एल्डर, देखिए दोनों में एक डिफरेंस है, एक में ई का और एक में ओ का, ई और ओ का। देखिए जो एल्डर होता है ना, एल्डर यानी कि ई, एल्डर क्या होता है, हमेशा एल्डर हम लगाते हैं जो हमारे खून के रिश्ते में या जो हमारे रिलेशन में लगे। किसमें लगे, रिलेशन में लगे, रिलेशन में या जो खून के रिश्ते में क्या हो, बड़ा हो, उसे हम क्या बोलते हैं, एल्डर। उसे हम उस उसको हम किसके लिए लगाते हैं, एल्डर के लिए लगाते हैं। लेकिन जो ओल्डर होता है ना, ओल्डर हम किसके लिए लगाते हैं, जो हमसे उम्र में बड़ा हो। और हम दोनों का जो यूज़ है वो गलत कर लेते हैं सेंटेंस में, और दोनों का ही यूज़ कर लेते हैं। लेकिन इन दोनों में एक छोटा सा डिफरेंस है कि ये हम लगाते हैं जो हमारे खून के रिश्ते यानी कि रिलेशन में कोई लगता हो, तब हम क्या लगाते हैं, एल्डर। लेकिन जो हमसे उम्र में बड़ा हो उसे हम क्या लगाते हैं, ओल्डर। लेकिन जो एल्डर होता है वो सिर्फ और सिर्फ किसके लिए लगता है, पर्सन के लिए लगता है। किसके लिए लगता है, पर्सन के लिए लगता है। लेकिन जो ओल्डर होता है वो प्लेस के लिए भी लगेगा, थिंग के लिए भी लगेगा और पर्सन के लिए भी लगेगा।
और ओल्डर के साथ हम देन का यूज करते हैं। ओल्डर के साथ हम किसका यूज कर सकते हैं? देन का यूज करते हैं। लेकिन हम एल्डर के साथ क्या नहीं यूज करते, कभी भी देन का यूज नहीं करते हैं। जैसे कि देखिए एक क्वेश्चन है, ही इज माई एल्डर या ओल्डर ब्रदर। वो कह रहा है कि यह मेरा एल्डर या ओल्डर भाई है, एल्डर या ओल्डर। अभी कहा एल्डर क्या होता है, वह मेरा, यानी मेरे खून के रिश्ते में लग रहा है ना, यानी कि मेरे रिलेशन में लग रहा है, तो मैं ओल्डर। और ओल्डर क्या होता है, जो किसमें लगता हो, उम्र में बड़ा हो, जो कि उम्र में बड़ा हो। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, एल्डर, जो कि क्या होना चाहिए, एल्डर। ओल्डर क्या हो, जो जो किसी रिश्ते में ना लगता हो, किसी रिश्ते का कोई दूर दूर तक लेना देना ना हो, तब हम क्या लगाते हैं, ओल्डर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पटना इज ओल्डर या एल्डर देन रांची। अब देखिए यहाँ पे दो जगहों की बात हो रही है, एक तो पटना एक तो रांची। क्या इन दोनों में कोई रिलेशन है, कोई खून का रिश्ता है, कोई रिलेशन है? नहीं ना। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, पटना इज ओल्डर या एल्डर देन रांची। यहाँ पे क्या होना चाहिए, ओल्डर। और ओल्डर के साथ हम क्या लगाते हैं, देन का यूज करते हैं। ओल्डर के साथ हम किसका यूज करते हैं, देन का यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है रीता इज ओल्डर या एल्डर देन गीता। अब देखिए इसमें क्या कोई रिलेशन बताया जा रहा है। अगर वो कहते हैं ना ये मेरी बड़ी बहन है, मेरी या उसकी या मेरी, यानी हम पांच सिस्टर्स में से जो रीता है वो एल्डर या ओल्डर है, तो यहाँ पे किसी भी रिलेशन की बात नहीं हो रही, तो हम यहाँ पे क्या टिक करेंगे, ओल्डर टिक करेंगे। और ओल्डर के साथ हम किसका यूज़ करते हैं, देन का यूज़। आप इससे भी ट्रिक आउट कर सकते थे कि यहाँ पे देन दे रखा है, क्योंकि एल्डर के साथ तो हम देन लगाते ही नहीं है, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए था, ओल्डर होना चाहिए था। नेक्स्ट है this car is older than या टू दैट कार. फिर से this car is older than या टू कार। अब देखिए अब उसने चॉइस दे दी ओल्डर के साथ, देन लगाऊं या टू लगाऊं। अभी मैंने बताया एक तो चलो कार और यहाँ पे इस कार का और इस कार का यहाँ पे कंपैरिजन हो रहा है, क्या इनमें कोई रिलेशन है? नहीं है, तो हम यहाँ पे क्या टिक करेंगे, एक तो ओल्डर बिल्कुल सही है, और ओल्डर के साथ हम टू का यूज़ नहीं करते, हम किसका यूज़ करते हैं, सिर्फ और सिर्फ देन का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है my house is older than या एल्डर टू हिज हाउस. अब घर में क्या बताया जा रहा है, कंपैरिजन किया गया है, तो क्या घर में कोई रिलेशन है? घर पे कोई रिलेशन नहीं है, तो इसीलिए हम यहाँ पे क्या टिक करेंगे, ओल्डर देन। क्या टिक करेंगे, ओल्डर देन। तो ये एक छोटा सा डिफरेंस था। एल्डर क्या होता है, जो कि लगता सिर्फ और सिर्फ पर्सन के लिए है, जो रिलेशन में लगता हो, रिलेशन में बड़ा हो, तो उसे उसके लिए हम क्या लगाते हैं, एल्डर। लेकिन जो ओल्डर होता है वो प्लेस के लिए भी लगता है, थिंग के लिए भी लगता है और पर्सन के लिए भी लगता है, और जो उम्र में बड़ा हो उसको हम क्या बोलते हैं, ओल्डर। यानी कि जो बेसिकली हमारे किसी रिलेशन में ना लगता हो, तब हम किसका यूज़ करते हैं हमेशा, ओल्डर का। नेक्स्ट है हमारा फार्दर और फर्दर।
इन दोनों में सिर्फ डिफरेंस किसका है, ए का और यू का, ए का और यू का, इसीलिए फार्दर और फर्दर। अब देखिए इसको याद करने की मैं आपको ट्रिक बताती हूँ। एक याद कर लीजिए, दूसरा अपने आप याद हो जाएगा। एक याद कर लीजिए, दूसरा अपने आप याद हो जाएगा। फार्दर में देखिए कि आपको फार दिखाई दे रहा है, फार, और मैं कहूँगी कि he is far far away from me. Far का मतलब ही क्या होता है, दूर। क्या होता है, दूर। तो ये दिखाएगा किसको, दूरी को दिखाएगा, यानी कि फार्दर जो होता है वो किसको दिखाता है, हमेशा डिस्टेंस को दिखाता है। किसको दिखाता है हमेशा, डिस्टेंस, यानी कि दूरी को दिखाएगा। जिस भी जगह से दूर जाना हो या दूर का डिस्टेंस बता दिया गया हो, दूरी बता दी गई हो, तो हम हमेशा क्या लगाते हैं, हम हमेशा क्या लगाते हैं, फार्दर। लेकिन जब फर्दर होता है, फर्दर का मतलब होता है एडिशन। क्या होता है, एडिशन, यानी कि अतिरिक्त। क्या होता है, अतिरिक्त, या इसको हम टाइम के लिए भी बोलते हैं, लेकिन एडिशनल में बोल सकते हैं कि जो ये फर्दर होता है, फर्दर जैसे कि मैं कहूँ कि मेरे पास आगे की या एडिशनल कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, तब मैं क्या लगाऊंगी, फर्दर, क्योंकि इस सेंटेंस में किसकी बात नहीं हो रही, डिस्टेंस की बात नहीं हो रही, इसीलिए मैं क्या लगाऊंगी कि I do not have further information about this. तो मैं क्या लगाऊंगी यहाँ पे, फर्दर लगाऊंगी, ना कि फार्दर लगाऊंगी, क्योंकि फार्दर में आ क्या रहा है, फार, यानी कि जो किसको बताता है, डिस्टेंस, यानी कि दूरी को बताता है। सो, इससे रिलेटेड क्वेश्चन है, देयर इज फर्दर या farther no information about it. फिर से फार्दर किसको बताता है, डिस्टेंस को, और फर्दर किसको बताता है, एडिशनल को, यानी कि अतिरिक्त को। क्या इसमें डिस्टेंस की बात की गई है? क्योंकि इन्फॉर्मेशन में कोई भी डिस्टेंस की बात नहीं की गई है। वो कह रहे हैं कि मेरे पास इसकी आगे की कोई भी डिटेल्स नहीं है। तो यहाँ पे क्या नहीं होना, यहाँ पे फार्दर नहीं होना चाहिए था, क्या होना चाहिए था, फर्दर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्दर या farther argument is not required, कि भाई आगे की जो आर्ग्यूमेंट है, बहस है, उसकी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे वो फार्दर यानी कि डिस्टेंस की बात नहीं कर रहा, वो किसकी बात कर रहा है, फर्दर की बात कर। देखिए जो फर्दर होता है ना, वो सिर्फ और सिर्फ क्या बताएगा, दूरी। आप इसको ट्रैवलिंग से याद कर सकते हैं कि जो भी चीज़ कहीं से आने या जाने की बात हो रही है, किसी व्हीकल के आने या जाने की बात हो रही है, तब हम सिर्फ और सिर्फ क्या लगाएंगे, फार्दर, क्योंकि वही चीज़ है जो सिर्फ क्या बता सकती है, डिस्टेंस बता सकती है। तो ये आपके लिए एक छोटी सी ट्रिक है। नेक्स्ट है, न्यू दिल्ली इज फार्दर या further from Ranchi then Goa. अब देखिए यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि भाई जो नई दिल्ली है ना, वो अब की बार डिस्टेंस से बात कर रही है कि वो दूर है, दूरी की बात कर रहा है, ना कि आगे बढ़ने की या एडिशनल की। तो हम फर्दर नहीं लगाएंगे, हम क्या लगाएंगे, फार्दर। अभी मैंने आपको बताया जब भी किसी जगह में डिस्टेंस की बात आ जाए, किसी पर्सन के आने जाने की डिस्टेंस की बात आ जाए, किसी व्हीकल की बात आ जाए, तो हम सिर्फ और सिर्फ क्या टिक करेंगे, फार्दर, क्योंकि वही चीज़ है जो किसको बता सकती है, डिस्टेंस को, यानी कि दूरी को बता सकती है। नेक्स्ट है, योर पॉइंट नीड्स फर्दर या फार्दर कंसिडरेशन।
अब देखिए यहाँ पे क्या आएगा, क्या यहाँ पे फिर से डिस्टेंस की बात हो रही है? नहीं हो रही है, क्योंकि वो क्या कर रहा है, उसके पॉइंट को ज़रूरत है कि हम उसको क्या करें, कंसिडर करें, एक बार देखें। तो यहाँ पे क्या होगा, फर्दर, कि एक बार और आगे एक बार इसको देख लिया जाए। तो यहाँ पे हम फार्दर टिक नहीं करेंगे, क्या टिक करेंगे, फर्दर। तो फार्दर क्या होता है, जो दूरी दिखाता है, और फर्दर क्या होता है, जो एडिशनल यानी कि अतिरिक्त चीज़ को, एक्स्ट्रा को दिखा दे, उसको हम क्या बोलते हैं, फर्दर, यानी जो टाइम को थोड़ा बहुत रिलेट कर दे। नेक्स्ट है, ये है हमारा इम्पोर्टेंट, मतलब मोस्ट इम्पोर्टेंट। ये हम एडवर्ब में भी पढ़ेंगे, इसकी झलक ADJECTIVE में भी है, और ये noun में भी आना था, लेकिन मैंने noun में नहीं कराया क्योंकि ये कॉन्सेप्ट मोस्टली ADJECTIVE में पूछा जाता है, इसलिए मैंने इसको ADJECTIVE के लिए रखा हुआ था। तो है क्या ये टू मच और मच टू। अब ये दिखने में बिल्कुल एक जैसे लगते हैं। अब मैं आपको इसकी ऐसी ट्रिक दूंगी कि आपको ये अच्छे से याद हो जाएगा। हमेशा याद रखिए टू मच के बाद क्या आएगा, एक noun. पेपर में वो गलती कर देगा कि जहां मच टू लगाना होगा वहां टू मच लगा देगा, जहां टू मच आना चाहिए वहां पे वो मच टू लगा देगा। और जो मच टू होता है उसके उसके बाद हमेशा क्या होना चाहिए, ADJECTIVE. आप इन दोनों में से सही पिक कैसे करेंगे, वो इन दोनों को देख के, इन दोनों को देख के। अब मैं आपको इन दोनों को याद करने का तरीका बता देती हूँ। हमने ए बी सी डी पढ़ी है, ए बी सी डी, यानी कि अल्फ़ाबेट में एम के बाद हमेशा क्या आता है, एन आता है। एम के बाद हमेशा क्या आता है, एन आता है। तो आप याद कर लेंगे टू मच के बाद हमेशा क्या दिखना चाहिए, एक noun दिखना चाहिए, और मच टू के बाद हमेशा क्या आना चाहिए, ADJECTIVE. और ADJECTIVE होता क्या है, जो किसी की अच्छे या बुरी बात को, यानी जो noun और प्रोनाउन को क्वालिफाई करते हैं, उनकी विशेषता बताते हैं, वो क्या होते हैं, ADJECTIVE होते हैं। तो आइए इससे रिलेटेड एक एक्सरसाइज करते हैं। एक्सरसाइज में पहला क्वेश्चन कहता है देयर इज टू मच या much too food in the kitchen. मैंने कहा इन दोनों में से चॉइस करने के लिए आप बस अपने noun या ADJECTIVE को पहचान ले, उससे आप अपने आप उस टू मच या मच टू में से सही पिक कर लेंगे। यही इसकी करेक्ट टिक है, ट्रिक है। तो फूड यहाँ पे क्या है, क्या फूड किसी के अच्छे या बुरे होने की बात कर रहा है, नहीं कर रहा है, तो इसीलिए यहाँ पे फूड हमारा क्या हो जाएगा, noun हो जाएगा। क्या हो जाएगा, noun हो जाएगा। और मैंने आपको अभी याद कराया एम के बाद हमेशा क्या आता है, एन। अपना उसको ढूंढना चालू कर दो। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए था, टू मच होना चाहिए था, too much food in the kitchen. तो यहाँ पे क्या होगा, too much food in the kitchen. Next question है ही इज मच टू या टू मच, यहाँ पे होना चाहिए था टू मच, मच टू या टू मच इंटेलिजेंट। आप देखिए इंटेलिजेंट किसी की खासियत है ना, इंटेलिजेंट होना यानी कि होशियार होना किसी की क्या है खासियत, तो ये क्या है हमारा ADJECTIVE. और अभी हमने पढ़ा कि जो टू मच होता है वो किसके लिए लगता है, noun के लिए, और हमें तो क्या चाहिए, मच टू चाहिए, तो इसीलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, मच टू टिक करेंगे, क्योंकि मच टू के बाद हमेशा क्या आता है, एक ADJECTIVE आता है।
नेक्स्ट है this box is much too या too much heavy to carry on head, कि ये जो बॉक्स है बहुत हैवी है, बहुत ज़्यादा हैवी है, जिसको मैं अपने हेड पे कैरी नहीं कर सकता। कैरी सर पे कैरी करने के लिए बहुत ही हैवी है। अब हम हैवी, हैवी मतलब भारी होना या हल्का होना किसी बॉक्स की खासियत और बुराई बताई जा रही है। तो यहाँ पे हैवी क्या हो जाएगा, ADJECTIVE हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ADJECTIVE हो जाएगा। तो क्या हम मच टू टिक करेंगे या टू मच टिक करेंगे? क्योंकि अभी मैंने आपको याद कराया टू मच में क्या दिखाई देता है हमको, एम, और एम के बाद क्या आना चाहिए, एन, यानी कि noun आना चाहिए। और यहाँ तो हम ADJECTIVE की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे सीधा सीधा हम क्या टिक करेंगे, मच टू, ना या ना कि टू मच। तो I hope आपको जो आज का कंफ्यूजिंग पेयर है वो अच्छे से समझ आया होगा। आज हमने क्या क्या पढ़ा, आज हमने पढ़ा सबसे पहले क्या, सम और एनी कंफ्यूजिंग पेयर में। यानी सबसे पहले पढ़ा तो वैसे हमने नंबर था, नंबर में क्या था, न्यूमेरल ADJECTIVE. दो तरीके के होते हैं, डेफिनेट और इनडेफिनेट। इनडेफिनेट क्या होते हैं, जो कि अनिश्चित हो, जो कि क्या हो, अनिश्चित हो। और अनिश्चित में हमने क्या किया कि अनिश्चित जिसको हम गिन नहीं सकते, जैसे कि सम हो गया, फ्यू हो गया, लिटिल हो गया, एनी हो गया, ठीक है, सम, एनी, ये सारे वर्ड जो हो गए ये किस में आ जाएंगे, इनडेफिनेट में। लेकिन हमें काम तो किसका था, डेफिनेट का। और डेफिनेट कौन कौन से थे, एक होता है कार्डिनल, एक होता है ऑर्डिनल, जिससे वो रूल क्या पूछता है, आर्टिकल वाला, कि भाई इसके साथ तो हमें आर्टिकल नहीं लगाना, लेकिन ऑर्डिनल के साथ हमको क्या लगाना है, आर्टिकल लगाना है। ये जो एंड में मैं आपको बताती हूँ ना, ये आप अपने बनाया कीजिए शॉर्ट नोट, कि जो आप एक बार क्विक रिवाइज करेंगे ना, आपको इंग्लिश के सारे नोट्स अच्छे से रिवाइज हो जाएंगे, क्योंकि ये मैं बताती हूँ बिल्कुल ट्रिक बेस्ड एंड में, क्योंकि वो पूरा इलेबोरेट करके बताना पड़ता है ताकि आप अच्छे से उस चीज़ को समझ पाएँ। और ये बताती हूँ मैं कि आपका एक लास्ट में पाँच मिनट में जितना भी आज हमने किया है वो रिवाइज हो जाए। तो अगर हमारा जो आर्टिकल और कार्डिनल नंबर और ऑर्डिनल नंबर, इसी का रूल टू कहता है, अगर दोनों एक साथ आ जाएं तब हमारा सीक्वेंस क्या होगा। अब आप इस सीक्वेंस को फॉलो कर लो, क्योंकि आर्टिकल जो है वो किसके साथ लगता है, सिर्फ और सिर्फ ऑर्डिनल के साथ। आर्टिकल लगा दिया, ऑर्डिनल नंबर लगा दिया, और फिर क्या आना चाहिए, कार्डिनल नंबर। ये हमारा करेक्ट सीक्वेंस हो जाएगा। फिर हमने पढ़ा सम और एनी। सम किसके लिए लगता है, पॉजिटिव सेंटेंस के लिए, एनी किसके लिए लगता है, नेगेटिव सेंटेंस के लिए। यानी कि जिस सेंटेंस में no, never, not, hardly, barely, scarcely या कोई भी नेगेटिव वर्ड दिखाई दे तो हम सिर्फ और सिर्फ क्या टिक करेंगे, एनी को लगाएंगे, ना कि सम को। ये तो मैं आपको चॉइस दे देती हूँ सम और एनी, लेकिन पेपर में वो आपको चॉइस नहीं देगा, वो एक पूरा सेंटेंस लगा देगा। जहाँ पे एनी लगाना होगा वहाँ सम लगा के दे देगा, जहाँ सम लगाना होगा वहाँ पे वो क्या लगा के दे देगा, एनी लगा के। फिर हमने पढ़ा फर्दर और फार्दर। फिर हमने क्या पढ़ा, फर्दर और फार्दर।
फार्दर क्या होता है? फार्दर को मैंने आपको बताया फार से, जैसे कि मैं कहूँ कि he is far far away from me, तो फार किसको बताता है? हमेशा डिस्टेंस को बताता है, यानी कि दूरी को बताता है। तो फार्दर लगेगा किसके लिए? सिर्फ और सिर्फ डिस्टेंस के लिए। और जो फर्दर होता है, फर्दर हमेशा किसको बताता है? एडिशनल इन्फॉर्मेशन को या एडिशनल थिंग को बताता है। तो हम क्या लगाएंगे? हमेशा फर्दर लगाएंगे। फिर हमने पढ़ा एल्डर और ओल्डर। एल्डर किसके लिए लगता है? जो हमसे खून के रिश्ते में बड़ा हो, यानी जो हमारे किसी रिलेशन में लगता हो, उसे, उसको हम किसके लिए लगाते हैं? एल्डर के लिए लगाते हैं। और ये लगते किसके लिए हैं? सिर्फ और सिर्फ पर्सन के लिए। लेकिन जो ओल्डर होता है वो प्लेस, पर्सन, प्लेस, पर्सन और थिंग, इन तीनों के लिए लगता है। और जो उम्र में बड़ा हो, जिसमें कोई रिलेशन ना हो और उसमें हम बड़े की बात कर रहे हैं, तब हम सिर्फ और सिर्फ क्या लगाएंगे? ओल्डर लगाएंगे। ये हमने किया आज की क्लास में। ये हमने क्या किया आज की क्लास में। और इसके बाद हमने पढ़ा टू मच और मच टू। इसकी भी मैंने आपको ट्रिक बताई। एम के बाद हमेशा क्या आता है? एन। तो हमेशा टू मच के बाद क्या आएगा? कोई noun दिखना चाहिए। और मच टू के बाद हमेशा क्या दिखना चाहिए? एक ADJECTIVE. तो आज जो हमारे कंफ्यूजिंग पेयर थे वो अच्छे से हो गए। कल की क्लास में हमने क्या किया था? ADJECTIVE और उसके टाइप। आज हमने उन्हीं टाइप से रूल निकाले हैं और जो रूल कंफ्यूजिंग पेयर में पूछते हैं वो आज हमने कर लिए हैं। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको मिलूंगी जिसमें और भी अच्छे अच्छे रूल्स रहेंगे और ADJECTIVE को जल्द से जल्द ख़त्म करने की कोशिश करूंगी और उसका लेके आऊँगी पी वाई क्यू और प्रैक्टिस सेट, ताकि आपको जो ये रूल्स है उन क्वेश्चन पे इम्प्लीमेंटेशन कैसे करना है वो अच्छे से समझ आ जाए और आपकी जो तैयारी है वो और अच्छे से हो जाए। तो हम आपके लिए ऐसे ही अच्छा अच्छा कॉन्टेंट लेते लाते रहेंगे। आप अपना प्यार हमें ऐसे ही दिए। आज के लिए इतना ही और आज का अपना टाइम देने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में। Thank you.